हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना YouTube चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Practice Set नंबर 20 जो Bihar daroga mains के लिए Platform vol 2 के बुक से चलाया जा रहा है। 1 से 19 तक ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में एक Bihar daroga mains के नाम से एक प्लेलिस्ट बना है, वहां सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैथ्स के वीडियो जो आप लोगों का क्यूरीज था वो भी चैप्टर वाइज स्टार्ट कर दिया गया है। परसेंटेज और रेशियो एंड प्रोपोर्शन का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है और चैप्टर्स के वीडियो जल्द ही अपलोड कर दिए जाएंगे। हिंदी के भी वीडियोज आपको मिल जाएगा। और साथ ही साथ हमने एक नया सीरीज जो स्टार्ट किया है वो है लूसेंट ऑब्जेक्टिव का सीरीज। लूसेंट ऑब्जेक्टिव का जो सीरीज है उसमें भी उसके भी वीडियोज आप लोगों को मिल रहे हैं और वो धीरे धीरे करके पूरे लूसेंट को कवर करवा दिया जाएगा, तो आप वो भी जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ से। हमारा आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रविन्द्रनाथ टैगोर। और इनको मिला था किसमें? साहित्य के क्षेत्र में। इनको 1913 में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। साहित्य के क्षेत्र में रविन्द्रनाथ टैगोर ना ही भारत केवल भारतीय बल्कि प्रथम एशियाई व्यक्ति हैं जिनको नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है। ठीक है, साथ ही साथ नोबेल पुरस्कार से याद रखिएगा, नोबेल पुरस्कार सबसे पहला बार 1901 में अवार्ड किया गया था। जो फर्स्ट अवार्डेड नोबेल प्राइज है वो 1901 में है, मतलब 1901 में सबसे पहला बार मिला है। साथ ही साथ कुछ अन्य व्यक्तियों के याद रख, नाम याद रखिएगा जिनके बारे में हमेशा पूछा जाता है। एक है सीवी रमन, इनको रमन इफेक्ट के लिए 1930 में दिया गया है। एक है अमर्त्य सेन, इनको उन्नीस सौ अंठानवे में अर्थव्यवस्था के लिए दिया गया है। क्लियर है? चलिए, रविन्द्रनाथ टैगोर से याद रखिएगा, इनको साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि पुस्तक के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है। क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है लाइकेन प्लांट ब्लैंक डिवीजन से संबंधित है। तो जो लाइकेन प्लांट है वो थैलोफाइटा डिवीजन से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जो लाइकेन होता है वो कवक तथा शैवाल दोनों से मिलाकर बनता है। लाइकेन में क्या होता है, जो कवक और शैवाल होते हैं दोनों का संबंध जो होता है वो परस्पर सहजीवी जैसा ही होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि मनुष्य के आवाज की ध्वनि ब्लैंक के द्वारा वोकल कॉर्ड से उत्पादित होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कंपन यानी वाइब्रेशन। वाइब्रेशन के द्वारा ही मनुष्य की आवाज की जो ध्वनि होती है वो वोकल कॉर्ड से उत्पादित होती है। ठीक है, देखिए आखिर ये कंठ या स्वर क्या कहलाता है? तो श्वसन मार्ग का वह भाग जो ग्रसनी को श्वास नली से जोड़ता है वही कंठ कहलाता है। ठीक है, स्वर यंत्र की अगर हम बात करते हैं तो स्वर यंत्र का मुख्य कार्य ही होता है ध्वनि का उत्पादन करना। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि आधुनिक पीरियोडिक टेबल में सिलिकॉन Z equal to fourteen को किसके बीच में रखा गया है? तो देखिए इसको Z fourteen किसके किसके बीच में आता है, 13 और 15 के बीच में आएगा। तो 13 कौन होता है? 13 होता है एल्युमिनियम और 15 किसका होता है? फास्फोरस का होता है। तो एल्युमिनियम और फास्फोरस के बीच में रखा जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम आधुनिक पीरियोडिक टेबल, आधुनिक आवर्त सारणी की बात करते हैं तो इसको 1913 में बनाया गया है और इसकी खोज किसके द्वारा, किसके द्वारा बनाया गया है? मोसले के द्वारा बनाया गया है और यह परमाणु संख्या पर आधारित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five कह रहा है कि केला का कौन सा भाग खाने योग्य है? तो केला का भाग खाने योग्य है मध्य एवं अंत भीगी भाग, अंत भीति भाग। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, भ्रूण पोष से याद रखिएगा नारियल का हम लोग भ्रूण पोष खाते हैं, मध फल भीति से याद रखिएगा आम का हम लोग मध फल भीति खाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है निम्नलिखित में से कार्बन के कौन से मिश्रण का द्रव बनने और उबलने का तापमान सर्वाधिक है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड का मिश्रण का जो द्रव बनने और उबलने का जो तापमान है वो सर्वाधिक होता है। एसिटिक एसिड यानी C H three C double O H. और एसिटिक एसिड सबसे ज्यादा कहाँ? सिरका और अचार में पाया जाता है। ठीक है, मीथेन से याद रखिएगा कि मीथेन को मार्स गैस भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि हृदय मांसपेशियां ब्लैंक होती है। तो हृदय मांसपेशियां जो होती है वो बेलनाकार भी होती है, शाखित होती है और एकल नाभिक होती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, बेलनाकार, शाखित और एकल नाभिक होती है। ठीक है, मनुष्य की अगर हृदय की बात करते हैं तो याद रखिएगा मनुष्य का जो हृदय होता है वो चार कोष्टक होता है, मतलब चार चैम्बर्स होते हैं उसमें। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में सबस्ट्रेट के पूर्ण विघटन को ब्लैंक कहा जाता है। तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में सबस्ट्रेट के पूर्ण विघटन को अनॉक्सिक श्वसन कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अनॉक्सिक श्वसन की जो संपूर्ण प्रक्रिया होती है वो कोशिका द्रव में संपन्न होती है। ठीक है, और अनॉक्सिक श्वसन, श्वसन में क्या होता है? ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine कह रहा है कि क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक किसने लिखी है? तो क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक के लेखक हैं कपिल देव। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, कपिल देव से एक और चीज याद रखिएगा, इन्होंने स्ट्रेट फ्रॉम हार्ट भी पुस्तक लिखा है, स्ट्रेट फ्रॉम हार्ट भी पुस्तक लिखा है। ठीक है, रवि शास्त्री से याद रखिएगा ये अभी भारतीय क्रिकेट टीम के तत्कालीन मुख्य कोच हैं। अनिल कुंबले से याद रखिएगा इन्होंने एक वाइड एंगल नाम की पुस्तक लिखा है। क्या लिखा है? वाइड एंगल नाम की पुस्तक लिखा है। सुनील गावस्कर से याद रखिएगा इन्होंने एक पुस्तक लिखा है सनी डेज और दूसरा एक पुस्तक लिखा है स्ट्रेट ड्राइव। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है हवा के दबाव को आप क्या कहेंगे? तो हवा के दबाव को हम लोग वायुमंडलीय दबाव कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। वायुमंडलीय दबाव से याद रखिएगा इसको बैरोमीटर नामक एक डिवाइस होता है उससे नापा जाता है। और इसके साथ ही साथ याद रखिएगा इसका जो एसआई यूनिट होता है वो होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, जिसको कि हम लोग पास्कल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है एंजल जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो एंजल जलप्रपात जो है वेनेजुएला में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एंजल जलप्रपात की हाइट है 979 मीटर। ठीक है, एंजल जलप्रपात से याद रखिएगा ये कैरो नदी पर स्थित है और विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। ठीक है, अगर हम भारत की सबसे ऊंचा जलप्रपात की बात करते हैं तब याद रखिएगा जोग, जिसको कि हम लोग बोलते हैं गरसोप्पा जलप्रपात, ये भारत का है और विश्व का सबसे ऊपर है, ऊंचा है एंजी जलप्रपात जो वेनेजुएला में स्थित है। वेनेजुएला से एक और जलप्रपात याद रखिएगा जो एग्जाम में पूछा जाता है, उसका नाम है कुक बेनन। कुक बेनन जलप्रपात भी वेनेजुएला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है घाघरा का युद्ध ब्लैंक वर्ष में लड़ा गया था। तो घाघरा का जो युद्ध है वो 1529 में लड़ा गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और घाघरा के युद्ध में बाबर ने अफगानों को हराया था। ठीक है, 1526 से याद रखिएगा कि 1526 में पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है गोबी मरुस्थल दो देशों दो देशों की सीमाओं को अलग करता है, उनमें से एक चीन है और दूसरा देश कौन है? तो गोबी मरुस्थल दो जिन दो देशों की सीमाओं को अलग करता है वो है चीन और मंगोलिया। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C Mongolia. Gobi मरुस्थल की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो टोटल एरिया है वो है 1,40,000 किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है, या स्क्वायर किलोमीटर जिसको हम लोग बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है ब्लैंक स्लैक लाइम बनाने के लिए पानी के साथ प्रबलता से प्रतिक्रिया करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा CaO, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, CaO की अगर हम बात करते हैं तो हम लोग इसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, और ये जल के साथ तीव्र गति से प्रतिक्रिया करता है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में परिणत हो जाता है। ठीक है, CaO का उपयोग हम लोग लाइम प्रकाश उत्पन्न करने में कोई और शुष्क कारक के रूप में यूज करते हैं। ठीक है, अगर हम और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो अगर हम CaCO3 की बात करते हैं तो ये होता है कैल्शियम कार्बोनेट, CaOH का होल टू की बात करते हैं तो ये होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और CaCl2 की बात करते हैं तो ये होता है कैल्शियम क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि किसी तत्व का विद्युत विन्यास 285 है, मतलब कोई एक तत्व है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको दिया हुआ है 285, तो इसकी द्रव्यमान संख्या ज्ञात करना है आपको। ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ गलत है, यहाँ द्रव्यमान संख्या नहीं होगा, यहाँ एटॉमिक नंबर होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। अगर हम बात करते हैं 285 यानी कि इसका जो एटॉमिक नंबर होगा वो हो जाएगा 15। ठीक है, और 15 की, की अगर हम बात करते हैं तो 15 किसका होता है, फास्फोरस का होता है। तो एटॉमिक नंबर के हिसाब से आंसर हो जाएगा 15। लेकिन अगर 15 एटॉमिक नंबर होगा उसका द्रव्यमान संख्या की अगर हम बात करते हैं तो उसका जो द्रव्यमान संख्या होता है वो लगभग 30.9 के अप्रॉक्स होता है, तो ये उसका द्रव्यमान संख्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में यहाँ एटॉमिक नंबर होना चाहिए क्योंकि फास्फोरस का द्रव्यमान संख्या होता है वो 30 पॉइंट कुछ समथिंग के अकॉर्डिंग होता है। ठीक है, द्रव्यमान संख्या यानी कि अगर हम बात करते हैं तो उसको ए से डिनोट किया जाता है, एटॉमिक नंबर की बात करते हैं तो उसको जेड से डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि अंडे देने वाले प्राणियों को क्या कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए यहां भी थोड़ा सा ऑप्शंस गलत दिया हुआ है। अंडे देने वाले प्राणियों की अगर हम बात करते हैं तो उसको बोला जाता है अंड प्रजक।
ठीक है, क्या बोला जाता है? अंड प्रजक, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो अंड प्रजक वो प्राणी है जो अंडे देते हैं और उनके बच्चे को अंडज कहा जाता है। तो अंडज यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है, लेकिन अंड प्रजक इसका सही आंसर होगा। अंड प्रजक के बच्चे को अंडज कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है ब्लैंक उत्तक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बाहिका। बाहिका जो है उत्तक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि बोलन दर्रा किस देश में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाकिस्तान में स्थित है बोलन दर्रा। ठीक है, बोलन दर्रा की अगर हम बात करते हैं तो बोलन दर्रा पाकिस्तान के बलूचिस्तान का एक प्रमुख दर्रा है जो क्वेटा को जैकोबाबाद से जोड़ता है। ठीक है, भारत और चीन से याद रखिएगा, भारत और चीन से याद रखिएगा नाथुला दर्रा जो भारत और चीन के बीच स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एक अपरूप नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए यहां भी क्वेश्चन थोड़ा सा ये कार्बन का अपरूप पूछ रहा है, तो इसमें ग्रेफाइट, फ्लोरीन, डायमंड, कोयला ये चारों अपरूप है। देखिए कार्बन की अगर अपरूप की बात करते हैं तो दो टाइप का होता है, एक होता है क्रिस्टलीय अपरूप और एक होता है अक्रिस्टलीय अपरूप। तो अगर हम बात करते हैं ग्रेफाइट की, फ्लोरीन की और डायमंड की, तो ये जो तीनों है ये है क्रिस्टलीय अपरूप, और कोयला जो है वो अक्रिस्टलीय अपरूप है। जैसे कि कोयल हो गया, कोक हो गया, काजल हो गया, कोयला हो गया, ये सब अक्रिस्टलीय अपरूप है। ठीक है, अक्रिस्टलीय अपरूप की बात करते हैं मतलब क्या होता है कि जिनमें कोई भी निश्चित ज्यामिति तथा बंध कोण नहीं पाया जाता उसको अक्रिस्टलीय अपरूप बोलते हैं। तो इसका जो अक्रिस्टलीय अपरूप होगा वो हो जाएगा कोयला, और ग्रेफाइट, डायमंड और फ्लोरीन जो है वो क्रिस्टलीय अपरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि धातुएं विद्युत की अच्छी सुचालक होती है क्योंकि उनमें बहुत सारे ढीले आबंधित ब्लैंक पाए जाते हैं। तो बहुत सारे ढीले आबंधित क्या इलेक्ट्रॉन प्राप्त किए जाते हैं, पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। धातु का मतलब ही होता है वैसे तत्व जो इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धनायन प्रदान करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि रुकुरा माध्यम मध्यम सिंचाई बांध किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा उड़ीसा, उड़ीसा में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। उड़ीसा से और याद रखिएगा हीराकुंड बांध परियोजना जो कि महानदी पर है, और एक और याद रखिएगा महानदी डेल्टा परियोजना, ये दोनों उड़ीसा में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि पृथ्वी पर किसी वस्तु का वजन 200 न्यूटन है, इसका द्रव्यमान क्या है? ठीक है, देखिए वजन 200 न्यूटन है तो हम लोग उसको ग्रेविटी से डिवाइड कर देंगे तो उसका निकल जाएगा। तो यहाँ 200 है और 10 से डिवाइड कर दीजिए तो 20 केजी निकल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। ब्लैंक एक सतही परिघटना है, तो बाष्पीकरण क्या होता है? एक सतही परिघटना होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि वह तापमान क्या कहलाता है जब एक ठोस वस्तु वायुमंडलीय दबाव पर पिघलकर द्रव बन जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गलनांक कहलाता है, मेल्टिंग पॉइंट कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है कि सीव ट्यूब और सह कोशिकाएं मुख्य रूप से ब्लैंक के संचरण के लिए उत्तरदायी होती हैं। तो सीव ट्यूब और जो सह कोशिकाएं हैं वो मुख्य रूप से पौधे में भोजन के संरक्षण के लिए उत्तरदायी होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। सीव ट्यूब से याद रखिएगा कि जो सीव ट्यूब्स होते हैं वो लंबी होती है, बेलनाकार होता है और तथा छिद्रित भित्ति वाली कोशिकाएं होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि जब लिटमस विलयन ना तो अम्लीय है और ना ही क्षारीय है तो इस तब इसका रंग क्या होगा? तो जब लिटमस विलयन ना तो अम्लीय मतलब एसिडिक नॉर बेसिक होगा तो उसका जो रंग होगा वो बैगनी होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, लिटमस पेपर से याद रखिएगा, जो लिटमस पेपर होता है वो रोसला टिनक्टोरिया नामक लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है ब्लैंक धातु ठंडे जल के साथ तीव्रता के साथ अभिक्रिया करता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा sodium, option number A N A. ठीक है, साधारण ताप पे क्या होता है कि शुष्क हवा और शुष्क ऑक्सीजन का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, सोडियम की बात करते हैं। लेकिन आर्द्र हवा की अगर बात करते हैं तब सोडियम की सतह जो होती है वो मलिन पड़ जाती है, क्योंकि इस पर जो NaOH होता है वो वायु में अवस्थित CO2 के साथ अभिक्रिया करके NO2CO3 बना लेता है। ठीक है, और यही कारण है कि सोडियम धातु को किरासन तेल के अंदर डुबा कर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि हाइपरमेट्रोपिया से पीड़ित लोगों द्वारा ब्लैंक लेंस का उपयोग किया जाता है। तो हाइपरमेट्रोपिया का मतलब क्या होता है? हाइपरमेट्रोपिया का मतलब होता है दीर्घ दृष्टि दोष। ठीक है, तो दीर्घ दृष्टि दोष में हम लोग कॉन्वेक्स लेंस का उपयोग करते हैं, मतलब उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए हाइपरमेट्रोपिया में होता क्या है, हाइपरमेट्रोपिया से जो अगर कोई ग्रसित व्यक्ति है तो उसको दूर की वस्तु ठीक दिखलाई पड़ती है, लेकिन निकट की वस्तु जो होती है वो दिखलाई नहीं पड़ती है। मतलब कहने का सिंपल सा मतलब होता है कि इस रोग से जो ग्रसित व्यक्ति है उसकी निकट की वस्तु वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो रेटिना के पीछे बन जा बनता है। ठीक है, साथ ही साथ याद रखिएगा निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए हम लोग कॉनकेव लेंस का यूज करते हैं, मतलब अवतल लेंस का यूज करते हैं निकट दृष्टि दोष के लिए, और दूर दृष्टि के लिए उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है निम्नलिखित में से किस खेल से और कोइयो राजीव संबंधित है? तो और कोइयो राजीव जो संबंधित है वो एथलीट से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इन्होंने 2018 के एशियाई गेम्स में 1600 मीटर रिले में रजत पदक भी जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है कि अकबर ब्लैंक वर्ष की आयु में पंजाब का शासक बना था। तो ये मात्र 13 वर्ष की आयु में पंजाब का शासक बन गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एक्चुअली हुआ क्या था कि हुमायूं की मृत्यु 1556 में दीन पनाह पुस्तकालय के सीढ़ी से लुढ़क कर गिर जाने से हो गई थी, और उसके बाद अकबर जो था वो राजा बन गया था। और फिर 1556 से लेके 1560 तक, ठीक है, बैरम खान जो था वो इसके संरक्षक के रूप में कार्य किया था। अकबर जो है वो 14 फरवरी 1556 को पंजाब के कलनौर में ये इसका राजा अभिषेक कर दिया गया था। ठीक है, कहा जाता है कि वहीं बैरम खान ने एक ईंट का सिंहासन बनाकर इसका राजा अभिषेक कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है कि उत्पेच बल और भार क्या करते हैं। आप लोग पढ़े भी होंगे बायोएंसी, उत्पेच बल, तो उत्पेच बल और भार कार्य करते हैं दोनों विपरीत दिशाओं में। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए, जब किसी भी वस्तु को कोई द्रव में डुबाया जाता है तो उस पर दो बल कार्य करते हैं। एक वस्तु का भार जो होता है वो नीचे की तरफ कार्य करता है और एक वस्तु का उत्पेच या उत्प्लावन बल जो होता है वो ऊपर की तरफ काम करता है। ठीक है, उत्पेच की अगर हम बात करते हैं तो ये बायोएंसी होता है, आप लोग पढ़े होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन लोकसभा की पहली महिला स्पीकर थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Meira Kumar जो थी पहला महिला स्पीकर थी। ठीक है, साथ ही साथ याद रखिएगा लोकसभा की दूसरी महिला स्पीकर आपसे पूछ दिया जाए तब कौन होगा? तब हो जाएगा सुमित्रा महाजन। ठीक है, सुमित्रा महाजन जो है वो लोकसभा की दूसरी महिला स्पीकर हैं। ठीक है, सुमित्रा महाजन से एक चीज याद रखिएगा कि सुमित्रा महाजन एक ही संसदीय क्षेत्र से एक ही पार्टी के टिकट पर लगातार 8 बार जीतने वाली प्रथम सांसद हैं। और ये कहां से जीतती थी? इंदौर से जीतती थी। ठीक है, अगर लेकिन लोकसभा के पहले स्पीकर की बात कर दे, महिला हटा दे, तब आंसर हो जाएगा जीबी मावलंकर। ठीक है, क्लियर है। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 93 याद रखिएगा, अनुच्छेद 93 के तहत ही स्पीकर और उपाध्यक्ष पद का सृजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है ब्लैंक बुझे हुए चूने का रासायनिक नाम है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा सी ए ओ एच का होल टू जो है वो बुझे हुए चूने का रासायनिक नाम है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसको बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। सी ए सी ए थ्री क्या होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है। सी ए सी एल टू की बात करते हैं तो ये कैल्शियम क्लोराइड है और सी ए ओ को हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड बोलते हैं, जिसको कि हम लोग क्यूक लाइम भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन नंबर 35 कह रहा है कि एक मोटी जेल की तरह घोल बनाने की इसकी क्षमता के कारण ब्लैंक का उपयोग जेली, जैम और मुरब्बे को बनाने के लिए वाणिज्यिक रूप से किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पैक्टिन। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36। किसी भी माध्यम में जैसे ही हम ब्लैंक बढ़ाते हैं ध्वनि की गति बढ़ जाती है। तो इसका जो सही आंसर होगा कि किसी भी माध्यम में अगर हम तापमान बढ़ाते हैं तो ध्वनि की गति बढ़ जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37। भगवान महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो भगवान महावीर की मृत्यु जो हुई थी वो पावापुरी में चार सौ अड़सठ बीसी में हुआ था। और उनकी जन्म का अगर पूछ ले तो जन्म उनका कुंडल ग्राम वैशाली में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Mahavir Jain से याद रखिएगा ये 24वें तीर्थंकर थे। और जैन धर्म में देखिए 24 तीर्थंकर हुए थे, जिसमें ये महावीर जो थे वो 24वें और अंतिम तीर्थंकर थे, ठीक है। और महावीर जैन धर्म में पांच सिद्धांत हैं, जिसमें चार जो है वो तेईसवें तीर्थंकर ने दिया था, सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह और अस्तेय। और महावीर ने फिर इसमें ब्रह्मचर्य जो कि पांचवा था उसको जोड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है कि 1940 से लेकर 1945 ईस्वी के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मौलाना अबुल कलाम आजाद जो थे वो 1940 से लेकर 1945 तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। देखिए हुआ क्या था कि 1940 के बाद से, ठीक है, 1940 1945 के बीच में कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ था। लेकिन 1940 का जो अधिवेशन कहाँ हुआ था? रामगढ़ में हुआ था। उस रामगढ़ अधिवेशन में अब्दुल कलाम को आजाद को अध्यक्ष बनाया गया था। तो इस तरह से लेके वो 1940 से लेके 1945 तक कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे। फिर 1946 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ वो हुआ मेरठ में, और वो बने अध्यक्षता उनके किए थे जेबी कृपलानी, ठीक है। और फिर ये पूछा जाता है कि स्वतंत्रता के समय कौन थे, तब ये हो जाएगा आंसर जेबी कृपलानी। फिर उसके बाद 1948 में हुआ जो कि जयपुर में अधिवेशन हुआ, जिसमें पटाभी सीतारमैया को अध्यक्ष बनाया गया। और लास्ट हुआ 1950 में नासिक में, जिसमें पुरुषोत्तम दास टंडन को अध्यक्ष बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है कि कांग्रेस का 1906 ईस्वी का अधिवेशन जिसमें स्वराज को लक्ष्य घोषित किया गया कहां पर हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, कलकत्ता अधिवेशन। मतलब कलकत्ता में वो अधिवेशन हुआ था, वहीं पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था। और इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? इसकी अध्यक्षता किए थे दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। स्वदेशी आंदोलन भी 1906 में बंगाल में स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है अंग्रेज पुलिस अफसर कैप्टन सॉन्डर्स निम्नलिखित में से किसके द्वारा गोली से मारा गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा Sardar Bhagat Singh, option number D. और इन्हीं के हत्या के आरोप में इनको 1931 में मात्र 23 साल की उम्र में इनको फांसी की सजा दे दी गई थी, ठीक है। राम प्रसाद बिस्मिल की बात करते हैं तो इनका संबंध काकोरी कांड से है, ठीक है। और भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, बटुकेश्वर दत्त से एक चीज याद रखिएगा, इन्होंने पब्लिक सेफ्टी बिल का विरोध करते हुए सेंट्रल हॉल में बम फेंका था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है ब्लैंक ईस्वी में लड़ा गया पलासी का युद्ध भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना है। तो पलासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को लड़ा गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। और पलासी की युद्ध जो है थी वो कहाँ? भागीरथी नदी के तट पे हुआ था, जो नादिया जिला में अवस्थित है, ठीक है। और किसके किसके बीच? अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच। और अंग्रेजों का जो सेनापति था वो रॉबर्ट क्लाइव था, और इधर से सिराजुद्दौला था, जो सिराजुद्दौला जिसमें उसकी हार हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहा जाता था। तो शिवाजी के दरबार में पेशवा जो था वो प्रधानमंत्री को कहा जाता था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। शिवाजी के दरबार से आपको याद होगा, शिवाजी के दरबार में अष्ट प्रधान रहते थे और जिसमें जो पेशवा होता था वो सबसे महत्वपूर्ण पद होता था, सबसे हेड का पद होता था, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि 1945 ईस्वी में अणुबम के गिराए जाने से तबाह हुए शहर नागासाकी और हिरोशिमा किस देश में अवस्थित हैं? तो ये जापान में अवस्थित हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, हिरोशिमा पर लिटिल बॉय नामक पटका गया था बम 6 अगस्त 1945 को, और नागासाकी पर फैटमैन नामक परमाणु बम का प्रयोग किया गया था जो था 9 अगस्त 1945 को। ठीक है, देखिए ये बात हो रही है द्वितीय विश्व युद्ध की। द्वितीय विश्व युद्ध की अगर हम बात करते हैं तो द्वितीय विश्व युद्ध की सबसे महत्वपूर्ण बात भी यही थी कि जो जापान जो था वो मित्र राष्ट्र का सदस्य था, लेकिन वो धुरी राष्ट्र का साथ दिया था। और इसी को क्या कहा जाता है, इसी को इतिहास में पीत आतंक कहा जाता है कि वो मित्र राष्ट्र का सदस्य होते हुए भी धुरी राष्ट्र का साथ दिया था। अगर हम द्वितीय विश्व युद्ध की बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ उनचालीस से प्रारंभ होकर 1945 में चला, और इसका जो तत्कालीन कारण था वो था जर्मनी द्वारा पोलैंड पर आक्रमण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने राज अपहरण मतलब राज हड़प नीति को क्रियान्वित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Lord Dalhousie के द्वारा यह किया गया था। मतलब कहने का मतलब है लॉर्ड डलहौजी जो था वो प्राचीन काल से जो भारत में गोद लेने की प्रथा थी कि जिसका कोई भी बेटा नहीं है, जिसका कोई भी वंशज नहीं है, उसके, उसको गोद ले लिया जाता था, इस प्रथा को वो समाप्त कर दिया और ये हो गया कि जिसका कोई भी वंशज नहीं है उसके, उसको हड़प लिया जाता था, ले लिया जाता था। ठीक है, और इस जो राज अपहरण नीति है मतलब इसका, इस सिद्धांत का जो प्रथम शिकार हुआ था वो राज था सतारा। ये याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि राज अपहरण या राज हड़प नीति का प्रथम शिकार कौन सा शहर हुआ था, तो वो था सतारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई निम्नलिखित में से किसके किसके बीच हुई थी? तो पानीपत की जो दूसरी लड़ाई है वो अकबर और हेमू के बीच 1556 में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर है, अकबर और हेमू के बीच। ठीक है, अगर हम पानीपत की और लड़ाई की बात करते हैं तो प्रथम लड़ाई जो थी वो 1526 में हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें बाबर विजयी हुआ था। और पानीपत की जो तीसरी लड़ाई थी वो 1761 में हुआ था, जिसमें अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, 46 कह रहा है कि प्रसिद्ध कवि बिल्हण किसका राज दरबारी कवि था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Vikramaditya six. ठीक है, षष्ठम। ठीक है, विक्रमादित्य सिक्स षष्ठ जो था वो चालुक, कल्याणी के चालुक्य वंश का एक महानतम शासक था। ठीक है, बिल्हन से या बिल्हन से याद रखिएगा, इसकी एक रचना थी विक्रम देव चरित। ठीक है, और विक्रमादित्य षष्ठम से एक चीज याद रखिएगा, एक विघ्नाश्वर नाम याद रखिएगा, विघ्नाश्वर। ठीक है, ये भी इसी के दरबार में रहता था, विक्रमादित्य सिक्स के दरबार में रहता था। और ये कौन था? चालुक्य वंश के, मतलब कल्याणी के चालुक्य वंश का एक महानतम शासक था। कल्याणी के चालुक्य वंश की अगर बात करें तो इसकी स्थापना तैलप द्वितीय के द्वारा किया गया था। ठीक है, साथ ही साथ और ऑप्शन की बात करते हैं तो कनिष्क याद रखिएगा, इसका एक राजवैद्य था चरक, ठीक है, जिसने चरक संहिता की रचना की थी। समुद्रगुप्त से याद रखिएगा, इसका एक दरबारी कवि था, उसका नाम था हरिसेन, ठीक है। और चंद्रगुप्त प्रथम से याद रखिएगा कि चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। और चंद्रगुप्त द्वितीय से याद रखिएगा कि इसी के शासनकाल में फाहियान जो था वो भारत आया था, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है बुलंद दरवाजा का निर्माण करने वाला मुगल शासक था। तो बुलंद दरवाजा का जो निर्माण करने वाला था वो था अकबर के द्वारा बुलंद दरवाजा का निर्माण किया गया था। वो जो गुजरात विजय किया था 1572 ईस्वी में, उसी के खुशी में उन्होंने क्या किया था, उसी के स्मारक के रूप में उसने बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि राष्ट्र संघ की स्थापना किस उद्देश्य से की गई थी। तो देखिए राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी कब, 1920 में, ठीक है। 1920 में इसका इसलिए किया गया था, इसका मेन काम था विश्व युद्ध को रोकने के लिए, लेकिन ये जो राष्ट्र संघ था वो असफल रहा, वो विश्व युद्ध को रोक नहीं पाया और द्वितीय विश्व युद्ध फिर से हो गया, ठीक है। अगर हम राष्ट्र संघ की बात करें तो इसकी स्थापना 1920 में 10 जनवरी 1920 को हुआ था। इसका सचिवालय जो है, मतलब हेडक्वार्टर एक तरह से आप बोल सकते हैं, वो जिनेवा में है, ठीक है। और राष्ट्र, इसमें एक चीज, एक नाम याद रखिएगा, वुडरो विल्सन, ठीक है। वुडरो विल्सन की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी इस राष्ट्र संघ की स्थापना में, लेकिन यह राष्ट्र संघ जो था वो असफल रहा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भविष्य में विश्व युद्ध को रोकने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि साइमन आयोग किस वर्ष भारत आया था। तो साइमन आयोग बन के तैयार हो गया था 1927 में, मतलब उसका गठन हो गया था 1927 में, लेकिन वो भारत आया था 3 फरवरी 1928 को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 3 फरवरी 1928 को। Simon commission sir John Simon की अध्यक्षता में आया था। इसको हम लोग व्हाइटमैन कमीशन, श्वेत आयोग भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये 7 सदस्यीय कमेटी थी और सातों के सातों वो जो मेंबर थे इसके वो अंग्रेज थे, इसमें कोई भी भारतीय नहीं था, इसलिए इसको व्हाइटमैन कमीशन भी कहा गया है। और इसी यही रीजन था कि भारतीयों के द्वारा इसका विरोध भी किया गया। और विरोध में आप लोगों को पता होगा कि लाला लाजपत राय को बहुत बुरी तरह से लाठी झेलनी पड़ी थी और लाला लाजपत राय लाठी बहुत बुरी तरह से खाए थे। और उसके बाद फिर सात नवंबर, सत्रह नवंबर 1928 को लाला लाजपत राय की मृत्यु भी हो जाती है उस लाठी चार्ज, लाठी खाने के बदौलत। और लाला लाजपत राय ने यही बोला भी था, एक लाइन भी बोला था जो एग्जाम में पूछा जाता है कि लाला लाजपत राय ने बोला था कि आज मेरी ऊपर बरसी हर एक लाठी की चोट अंग्रेजों की ताबूत की कील बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है। तो रूपांतरित चट्टानों का मतलब रूपांतरित चट्टानों यानी मेटामॉर्फिक रॉक की बात कर रहा है, तो मेटामॉर्फिक रॉक का उदाहरण ग्रेनाइट नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो ग्रेनाइट है वो एक आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं? तो एशिया और उत्तरी अमेरिका है जो बेरिंग जल डमरू मध्य के द्वारा अलग होते हैं। बेरिंग जल संधि जो है वो रसिया, ठीक है, अलास्का उत्तरी अमेरिका को अलग करता है। ठीक है, अगर हम कुक जल डमरू मध्य की बात करते हैं तो ये जो कुक जल डमरू मध्य है वो दक्षिणी प्रशांत महासागर यानी न्यू न्यूजीलैंड में उत्तर एवं दक्षिणी द्वीप में अवस्थित है। ठीक है, बॉस जल डमरू मध्य की अगर बात करते हैं तो ये तस्मान सागर और दक्षिण सागर को जोड़ता है। डोवर जल डमरू मध्य की बात करते हैं तो ये अटलांटिक और उत्तरी सागर को जोड़ता है और ब्रिटेन को फ्रांस से अलग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि पानी का कोई भी रूप जो बादलों से गिरता है उसे क्या कहते हैं? तो पानी का कोई भी रूप जो बादलों से गिरता है उसको हम लोग प्रिसिपिटेशन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए यहाँ एक चीज याद रखिएगा कि वर्षा का जो पानी होता है वो उसको सबसे शुद्ध पानी माना गया है। यहाँ से क्वेश्चन साइंस में बहुत ज्यादा बार पूछा गया है कि वर्षे के जो बूंदें होती हैं वो गोल होती हैं, क्यों? क्योंकि पृष्ठ तनाव के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि कपड़ों तथा बर्तनों को साफ करने के लिए प्रयुक्त डिटर्जेंट में क्या होता है? तो कपड़ों तथा बर्तनों को साफ करने के लिए प्रयुक्त डिटर्जेंट में सल्फोनेट होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। डिटर्जेंट की अगर हम बात करते हैं तो डिटर्जेंट से याद रखिएगा ये एक लंबी श्रृंखला का हाइड्रोकार्बन होता है। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक 17 है और द्रव्यमान 36 है तो उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी? देखिए आप लोग पढ़े भी होंगे ए इक्वल टू परमाणु द्रव्यमान की अगर हम बात करते हैं तो जनरली परमाणु क्रमांक की अगर बात करते हैं तो द्रव्यमान संख्या बराबर क्या होता है, जेड प्लस एन। तो एन बराबर क्या हो जाएगा, ए माइनस जेड। तो 36 में से 17 को माइनस कर दीजिए तो आंसर आ जाएगा 19, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि उर्वरकों के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व प्रयोग में लाया जाता है? तो उर्वरकों के निर्माण में पोटेशियम को लाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए potassium chloride, potassium nitrate, potassium sulphate, ये सब क्या है, सब उर्वरक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है हीमोग्लोबिन और क्लोरोफिल दो जीव अणु हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम और हेमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? तो लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान ग्वालियर में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है वो मतलब यूजीसी जो है वो इसको 14 जनवरी 2009 को इसको पूर्ण विश्वविद्यालय का दर्जा भी दे चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है तमिलनाडु में सर्वाधिक लोकप्रिय त्योहार कौन सा है? तो तमिलनाडु में सर्वाधिक लोकप्रिय त्योहार हो जाएगा पोंगल। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, अगर हम बात ओनम की करते हैं तो ओनम केरल का एक लोकप्रिय पर्व है। बिहू की बात करते हैं तो ये असम का है। ठीक है, अगर हम अपने बिहार की बात कर लेते हैं तो बिहार का है छठ पूजा जो है वो सबसे महत्वपूर्ण पर्व है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन कहाँ स्थित है? तो राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन जो है वो हैदराबाद में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। साथ ही साथ इससे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा कि हैदराबाद ये जो राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन है ये निजी क्षेत्र द्वारा बनाया गया प्रथम हवाई अड्डा है, जो पूरी तरह से निजी क्षेत्र के द्वारा बनाया गया है। बिहार की पटना की बात करें तो पटना के हवाई अड्डा का नाम है जयप्रकाश अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? तो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति हैं श्रीमती प्रतिभा पाटिल, जो 2007 से लेकर 2012 तक कार्यरत थी। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, साथ ही साथ याद रखिएगा प्रथम प्रधानमंत्री पूछे तब हो जाएगा इंदिरा गांधी, प्रथम राजदूत पूछे तब हो जाएगा विजय लक्ष्मी पंडित, प्रथम महिला चुनाव आयुक्त पूछे तब हो जाएगा श्रीमती रमा देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है नोबेल शांति पुरस्कार किस नगर में दिया जाता है? तो नोबेल शांति पुरस्कार जो है वो ओस्लो में दिया जाता है, जो कि नॉर्वे की कैपिटल है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, शांति का नोबेल पुरस्कार से अभी रिसेंटली एक नाम याद रखिएगा, कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफ जाफी, जिनको 2014 में दिया गया है। भारत का प्रथम व्यक्ति कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर है, जिनको 1913 में दिया गया था उनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए। ठीक है, शांति के अगर नोबेल पुरस्कार, पुरस्कार की अगर बात करते हैं तो शांति का जो नोबेल पुरस्कार है वो किसके द्वारा दिया जाता है? वो दिया जाता है the committee of Norwegian parliament foundation के द्वारा प्रदान किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि न्यूजीलैंड के निवासियों को किस नाम से भी जाना जाता है? तो उनको कीवी बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, कीवी जो है वो न्यूजीलैंड में एक पक्षी है, उसके नाम पे उन लोगों को कीवी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि सैंधव सभ्यता के लोग निम्न में से किस धातु से परिचित नहीं थे? तो सैंधव सभ्यता के लोग लोहा से परिचित नहीं थे। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है कि सर्वाधिक प्राचीन वेद ऋग्वेद है, जिसमें तो जिसमें क्या है, ईश्वर स्तुति के मंत्र हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। गायत्री मंत्र भी कहाँ है? इसी ऋग्वेद में ही है। ठीक है, ऋग्वेद की अगर हम बात करते हैं तो ये 10 मंडलों में विभक्त है और इसमें कुल 1028 सूक्त हैं। ठीक है, और एक चीज और याद रखिएगा, एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि शूद्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख, तो शूद्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद के 10वें मंडल में मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है निम्न में से किनके द्वारा बाबा रामदेव की आम कथा, आत्मकथा माई लाइफ माई मिशन नामक पुस्तक लिखी गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उदय माहुरकर के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, भारत के किस राज्य में जीएमआर द्वारा ग्रीनफील्ड अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा विकसित किया जाएगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, गोवा में किया जाएगा। और गोवा में कहा? गोवा की कैपिटल पणजी में ये किया जाएगा। ठीक है, जीएमआर की अगर हम बात करते हैं तो जीएमआर क्या है कि इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है, कंस्ट्रक्शन कंपनी है, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, जिसकी स्थापना 1978 में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सिक्सटी सेवन। Sixty seven कह रहा है कि कनिष्क की राजधानी थी, तो कनिष्क की राजधानी थी पुरुषपुर, जिसको हम लोग बोलते हैं पेशावर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, पुरुषपुर पेशावर। ठीक है, क्लियर है। चलिए कनिष्क याद रखिएगा कि कनिष्क जो था वो आप गद्दी पर जब बैठा था तो उसमें वो 78 ईस्वी की बात है ये, तो उसने बैठने के समय एक संवत चलाया था जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, शक संवत बोलते हैं। ठीक है, और कनिष्क से एक चीज और याद रखिएगा कि बौद्ध धर्म की जो चौथी संगति थी वो कनिष्क के शासनकाल में ही कुंडनमल कश्मीर में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने किया था। ठीक है, कनिष्क क्या था, बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था और एक कनिष्क का राजकवि था वो उसका नाम था अश्व घोष। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है चीनी यात्री फाहियान निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में भारत आया था? तो चीनी यात्री फाहियान जो था वो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के समय मेगास्थनीज राजदूत बनकर भारत आया था और एक चीनी यात्री था हेनसोंग जो कि हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय से याद रखिएगा संस्कृत के जो महाकवि हैं कालिदास वो इसी के दरबार में रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि का नाम क्या था? तो पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि का नाम था चंदबरदाई, जिसने पृथ्वीराज रासो नामक पुस्तक भी लिखी है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। चंदबरदाई कौन था? लाहौर का निवासी था। अमीर खुसरो से याद रखिएगा, अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी का दरबार राजकवि था और इसका जो मूल नाम था वो था मोहम्मद हसन। ठीक है, अमीर खुसरो का मूल नाम याद रखिएगा, तो इसका मूल जो, जो नाम था वो है मोहम्मद हसन। ठीक है, बिहारी और भूषण से याद रखिएगा, ये दोनों रीतिकालीन कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण का निम्न में से कौन सा मुख्य कारण है? तो अलाउद्दीन का बाजार नियंत्रण का मुख्य कारण है वो अपनी सेना की क्षमता को कायम रखना। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अलाउद्दीन बाजार के नियंत्रण में इतना ज्यादा प्रभावी था कि कहा जाता है कि उसने व्यापारियों को बेईमानी रोकने के लिए क्या कहा था, उसने आदेश दे दिया था कि जो व्यापारी जितना कम वजन करेगा उसके शरीर से उतना मांस काट लेना। ठीक है, अलाउद्दीन ने बाजार नियंत्रण नीति को लागू करने हेतु एक नया विभाग भी बनाया था जिसका नाम था दीवाने रियासत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीवाने रियासत विभाग की स्थापना किस सुल्तान के द्वारा की गई? तो अभी हम लोग देखें, ये इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अलाउद्दीन खिलजी। ये जनरली व्यापारियों पर नियंत्रण रखता था और बाजार नियंत्रण की पूरी व्यवस्था का संचालन करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है मीराबाई समकालीन थी। तो मीराबाई जो थी वो चैतन्य महाप्रभु के समकालीन थी। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इनका विवाह किससे हुआ था? इनका विवाह चित्तौड़ के शासक राणा संग्राम सिंह के पुत्र, ठीक है, भोजराज से हुआ था। कब? 1516 ईस्वी में भोजराज से इनका विवाह हुआ था। फिर इनकी पति की मृत्यु मतलब भोजराज की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद इन्होंने कृष्ण की उपासना, एक प्रेमी और एक पति दोनों के रूप में कृष्ण की उपासना करने लगती हैं। ठीक है, इनका इससे एक चीज और याद रखिएगा, इनकी जो भक्ति गीत है वो मूलतः ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है इनकी भक्ति गीत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि मुगल काल में सेना का प्रधान निम्न में से कौन था? तो मुगल काल में सेना का जो प्रधान था उसको मीर बख्शी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मीर बख्शी का मतलब, मीर बख्शी से एक चीज याद रखिएगा, मीर बख्शी जो था वो सरखत नामक एक पत्र पर हस्ताक्षर करता था और वही सरखत के पत्र पर हस्ताक्षर होने के बाद ही सेना को हर महीने का वेतन दिया जाता था। ठीक है, वजीर से एक चीज याद रखिएगा कि बाबर के शासनकाल में वजीर पत्र का, वजीर पद का काफी महत्वपूर्ण ये था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि मराठों को एक शक्ति के रूप में किसने संगठित किया था? तो मराठों को एक शक्ति के रूप में शिवाजी के द्वारा संगठित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। ठीक है, बालाजी विश्वनाथ की बात अगर करते हैं तो बालाजी विश्वनाथ जो थे वो मराठा की खोई हुई शक्ति को पुनः एकत्रित कर पेशवा के नेतृत्व में शक्तिशाली मराठा राज को पुनः स्थापित किया था। ठीक है, शिवाजी से याद रखिएगा इसके मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान कहा जाता था और अष्टप्रधान में पेशवा का पद सर्वाधिक महत्वपूर्ण और सम्मान का होता था। ठीक है, शिवाजी से एक और चीज याद रखिएगा, पुरंदर की संधि जो महाराजा जयसिंह और शिवाजी के मध्य संपन्न हुआ था और फिर शिवाजी को औरंगजेब ने कैद कर लिया था जयपुर भवन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि विश्व में एल्युमिनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो विश्व में एल्युमिनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है संयुक्त राज्य अमेरिका। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ऑस्ट्रेलिया से याद रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया जो है वो बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। ठीक है, और अगर हम बात है रसिया की कर लेते हैं तो रसिया से याद रखिएगा मैग्नीज का ये सबसे बड़ा उत्पादक देश है। और चाइना की बात करते हैं तो चाइना से याद रखिएगा लोहा, जस्ता, ये का चाइना जो है वो सबसे बड़ा उत्पादक देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि भी आकार की घाटी का निर्माण किसके द्वारा हो, होता है? तो भी आकार की घाटी का निर्माण जनरली युवा नदी के द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है गल्फ स्ट्रीम किस प्रकार की जलधारा है? तो गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। गल्फ स्ट्रीम जो जलधारा है वो मैक्सिको की खाड़ी से न्यू फाउंडलैंड की ओर चलती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, जाफना प्रायद्वीप और श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास का क्या नाम है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एलिफेंटा पास। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79। 79 कह रहा है सियाचिन है, तो सियाचिन क्या है? भारत और पाकिस्तान के बीच का हिम नदी सीमांत क्षेत्र है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है। तो भारत की राष्ट्रीय आय जनरली सीएसओ के द्वारा, मतलब सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा अनुमानित होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और सबसे पहले दादा भाई नौरोजी के द्वारा अपने पुस्तक poverty and un British rule in India में प्रति व्यक्ति आय की गणना कितनी बताई गई थी? 20 रुपये निर्धारित किया गया था। ठीक है, सीएसओ की अगर बात करते हैं, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की बात करते हैं, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ है और इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। ठीक है, एक और चीज याद रखिएगा, एक होता है बेस ईयर। तो राष्ट्रीय आय की जो माप का आधार है, आधार वर्ष मतलब बेस ईयर जो है वो है 2011-12। ठीक है, चलिए, तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोग, बहुत सारे लोगों से मैं पूछा था ये चीज़ कि अब ये प्लेटफॉर्म का टोटल 21 सेट्स हैं, तो 21 आज ये 20 सेट है, कल ये आपका सेट खत्म हो जाएगा, उसके बाद कौन सा सेट स्टार्ट किया जाए। तो बहुत सारे लोगों का जो कमेंट था वो था एडुटेरिया का सेट स्टार्ट किया जाए। तो मैं एडुटेरिया का सेट स्टार्ट करूंगा। एडुटेरिया का वॉल्यूम 2 जो है वो मार्केट में जल्दी ही अवेलेबल हो जाएगा। तो अभी लॉकडाउन है तो ऑलमोस्ट 1 तारीख से आप लोगों को एडुटेरिया का वॉल्यूम 2 का सेट मिल जाएगा। उसके बीच में जो 3-4 दिन गैप होगा उस गैप में मैं अरिहंत के बुक का प्रैक्टिस सेट चलाने के लिए सोच रहा हूं। तो आप लोग ब-, अपने कमेंट बता सकते हैं, अपना सुझाव बता सकते हैं कि कौन सा सेट चलाया जाए। और साथ ही साथ आप पहले जाके pdf डाउनलोड कर लीजिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपका स्कोर कितना आ रहा है।